Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. स्वागत है आप सबका Revision Series में। आज हम एनवायरनमेंट के थर्ड डे में हैं जिसमें हम रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर अपडेट्स डिस्कस करेंगे। The whole idea behind the series is to provide you maximum revision in minimum time. एक छोटा सा एफर्ट है हमारा कि आपकी रिविजन में हम किसी तरह से एड कर पाएँ। नौ दिन बचे हैं prelims में और इस टाइम पे एंजाइटी ऑल टाइम हाई होगी, ठीक है, टेंशन हो रही होगी, लेकिन just you know try to maintain the peace of your mind and don't lose confidence. You have worked hard enough. और अगर आपको लगता है कि अभी भी लूप होल्स हैं तो आप बहुत ही अच्छे से इनको प्लग इन कर सकते हैं, नौ दिन कम नहीं होते। Another thing that I want to stress upon is कि हमारा इस संडे को, that is day after tomorrow, we have an open mock, ठीक है। और ये जो ओपन मॉक है इसमें जीएस और सीसैट दोनों के पेपर्स रहेंगे and it will be live from 10 A M on Sunday to 10 A M until Monday. तो आपके पास एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम होगा एंड आई वुड हाईली रिकमेंड कि आप प्लीज़ एक शांत जगह बैठ के इस पेपर को अटेम्प्ट कीजिए। And even if you score less marks, don't take it to your heart, take it in the positive way कि अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता तो मेरा गलत हो जाता, एटलीस्ट अभी उस चीज़ से मैं बच गया हूँ। तो हर एक चीज़ को पॉजिटिव देखिए इन नौ दिनों में, right. Okay, so let's just start with the revision series. आज हम डिस्कस करेंगे रिन्यूएबल एनर्जी, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले let's discuss a concept that is flexible fuel vehicles या फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल्स या एफ एफ वीज, ठीक है। इनको डुअल फ्यूल व्हीकल भी कहा जाता है। ये ना ब्राज़ील, यूएसए और कनाडा में काफ़ी ज़्यादा कॉमनली देखे जाते हैं। इनफैक्ट ब्राज़ील में तो इतने ज़्यादा कॉमन है कि अस्सी प्रतिशत नए व्हीकल्स जो ब्राज़ील में सोल्ड आउट हुए थे दो हज़ार उन्नीस में, they were all having this technology. अब यहाँ पे क्या है, ये ना एक ऐसा मॉडिफाइड वर्जन है जिसमें जो इंटरनल कंबशन इंजन होता है ना, that can run both on gasoline, ठीक है। बेसिकली uh, ना आप इसको ऐसे देखो, पेट्रोल पे रन कर सकता है, ब्लेंडेड पेट्रोल पे रन कर सकता है, at the same time it can also run on just ethanol, ठीक है। तो गैसोलीन पे रन कर सकता है, blended petrol with either ethanol और methanol fuel and even purely ethanol, ठीक है, जिसको हम ई हंड्रेड भी कहते हैं, उन पे भी रन कर सकते हैं। And you have just one internal combustion engine जो इस तरह से मॉडिफाइड है कि वो इन तीनों तरह के फ्यूल्स में काम कर सके, तीनों वेराइटी ऑफ फ्यूल्स में काम कर सके।
ठीक है। और ये, uh, both of the fuels they are stored in the same common tank, right. अब इसमें ना द पॉइंट इज कि जो फ्यूल इंजेक्शन है और जो स्पार्क टाइमिंग्स है, मतलब जो कन-, अ, इंजन के जो, अ, चीज़ें हैं, दे आर कैलिब्रेटेड और they are automatically adjusted in accordance with the actual blend which is detected by the fuel composition sensor. अब इसमें देखो हमारे देश में जैसे ई टेन है ये उस पर भी रन कर लेगा, ई एटी है ये उस पर भी रन कर लेगा। ए ई टेन का मतलब है कि ten percent ethanol is blended with petrol, eighty percent का मतलब है कि eighty percent of ethanol is blended with petrol, E hundred का मतलब है कि सिर्फ हमारे पास हंड्रेड परसेंट इथेनॉल ही है। तो ये जो हमारे पास, अ, फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल्स हैं, इनमें जो इंजन है वो इस तरह से बनाया गया है, इस तरह से मॉडिफाई किया गया है, इस तरह से इसमें चेंजेस हैं कि वो किसी भी, अ, फ्यूल का जो ब्लेंड है उसके ऊपर रन कर सकता है, राइट। अब देखो the technology also exists to allow e, uh, ethanol F F Es to run on any mixture of gasoline and ethanol from pure gasoline that is up to hundred percent of ethanol. ठीक है, मतलब pure petrol to pure ethanol और any blend, किसी भी फ्यूल पे these vehicles can run. ठीक है, और अगर हम बात करें जो नॉर्थ अमेरिकन है और जो यूरोपियन है जहाँ पे ये व्हीकल्स यूज़ होते हैं, they are optimized to run on A eighty five. ठीक है, वहाँ पे ई एटी फाइव है which is a blend of eighty five percent of anhydrous, anhydrous होता है जिसमें पानी बिल्कुल ना हो, ethanol fuel with fifteen percent of gasoline. ठीक है, अब फ़ायदों की अगर हम बात करें, अगर ये टेक्नोलॉजी इंडिया में आती है तो जो हमारा इतना हाई इम्पोर्ट बिल है हम उस पर कट डाउन कर सकते हैं, सबसे बड़ी बात है ना। और यही एक रीज़न है कि इंडिया में एफ एफ वीज़ की बात की जा रही है कि we should actually you know bring in these to our country as soon as possible, right. और दूसरी चीज़ कि जो इमिशंस हैं, जो आप लगा लीजिए जो पोल्यूशन है वो भी कम होगी इन व्हीकल से, है ना, क्योंकि रिन्यूएबल, अ, बायोफ्यूल हम यूज़ कर रहे हैं एथेनॉल की फॉर्म में, तो ऑब्वियसली वो भी कम होगी। देन ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको देखनी है कि F F is different from bi fuel vehicles. ठीक है, एक होते हैं डुअल फ्यूल व्हीकल्स जो एफ एफ ईज हैं और एक होते हैं बाई फ्यूल व्हीकल्स, क्योंकि बायो फ्यूल व्हीकल्स में क्या है, जो टू फ्यूल्स हैं, जो भी हम दो डिफरेंट फ्यूल्स की बात करेंगे क्योंकि बाय है, है ना, मतलब दो, they are stored in separate tanks and engine runs only on one fuel at a time. ठीक है, तो इसमें सेपरेट टैंक्स है, इसमें एक ही इंजन है फ्लेक्सिबल, अ, या फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल्स में, right. So this is very much prevalent in Brazil, USA and Canada. Then ethanol blending. अब देखो, uh, recently there was a road map for ethanol blending in India which was given by, uh, Ministry of Petroleum and Natural Gas and NITI Aayog. ठीक है, उन्होंने रिलीज करी थी ये report, uh, which is road map for ethanol blending in India by twenty twenty five. अब ना अगर आप बात करो नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स की जो दो हज़ार अठारह में आई थी, उसके हिसाब से जो टारगेट था ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग का of gasoline, of petrol and, फाइव परसेंट बायोडीजल ब्लेंडिंग, ये हमारा टारगेट हमने 2030 तक अचीव करना था, लेकिन अब ई ट्वेंटी का target has been advanced from 2030 to 2025। ठीक है, so basically Prime Minister Narendra Modi on June 5, that is this year's World Environment Day, has announced कि जो 20% है that should be achieved by 2025 and it can actually help us in cutting our import uh, of oil by 10%. ठीक है, तो आइडिया यही है कि ऑयल इंपोर्ट्स को हम कट डाउन करें, uh, जो हमारे uh, इतना बड़ा एनर्जी इंपोर्ट बिल है उसको कट डाउन करें। सो द आइडिया इज़ कि जब हम नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स की बात करते हैं तो उसमें 2030 था ई ट्वेंटी का टारगेट। अभी ये टारगेट को uh, जो रोड मैप है उसने बोला है कि आप इस टारगेट को 2025 तक ले आएँ। ठीक है, so it actually proposes a gradual roll out of ethanol blended fuel to achieve E ten fuel supply by 2022 and phased roll out of E twenty from April 23 to April 25। ठीक है, अब इसमें भी ना जैसे जो ई ट्वेंटी पहले 2023 में E twenty material compliant engines की बात की जा रही है या व्हीकल्स की बात की जा रही है, it can run on E twenty and it can run on E ten also. ठीक है, उसके बाद 2025 से हमारे पास सिर्फ ई ट्वेंटी ट्यून्ड इंजन्स ही आएंगे, मतलब the ones which can only run on E twenty fuel. And obviously there is this idea also कि we should actually move to flex fuel vehicles. ठीक है, उन पे हम मूव करें, वो भी हमारा आइडिया है, right. Okay, then uh, currently petrol with 10% ethanol blend is being retailed by various OMCs in India wherever it is available. ठीक है, but gradually we are moving to towards E twenty and achieving के जितने भी इंजन्स हैं वो uh, 2025 तक सभी ई ट्वेंटी कंप्लायंट हों। ठीक है, ऑब्वियसली जब अब अभी अगर ई टेन कंप्लायंट है तो उनमें कुछ चेंजेस होंगे तभी वो ई ट्वेंटी कंप्लायंट बनेंगे, राइट। अब उसके लिए हमारे पास बहुत सारे चैलेंजेस हैं, but again those challenges are more of a mains concern कि हमारे पास जो इथेनॉल है इतना ज़्यादा प्रोड्यूस करना, उसके बाद उसको पहुंचाना हर एक जगह पे, all of those challenges, right, and all of the challenges that the automobile industry is going to face. So that is, you can save that for the mains part, right. So that is about your ethanol blending. Then next is energy cane. Energy cane को ना फ्यूल केन भी कहा जाता है। It is a genetically modified version of sugar cane. Now we all know that sugar cane is a plant which is high on sucrose content and that is why it is used for producing sugar. ठीक है, लेकिन ब्राज़ील में पहली बार आ, उन्होंने देखा कि अगर हम शुगर केन में जो सुक्रोज कंटेंट है उसको कम कर दें और फाइबर कंटेंट को बढ़ा दें, ठीक है, या आप ऐसे ले लो बायोमास कंटेंट को बढ़ा दें, so it can be used for producing biofuels.
ठीक है, और एकदम जिसे कह लो ना कि पहले क्योंकि जो नॉर्मल ट्रेडिशनल वेराइटीज़ हैं उसमें तो हमारे पास सुक्रोज ही ज़्यादा रहता है और वो शुगर के लिए ही प्रोड्यूस की जाती हैं, लेकिन जब हम बायोफ्यूल की बात करते हैं ना तो हमें बायोमास ज़्यादा चाहिए, है ना। तो इसी वजह से देयर हैज़ बीन इनिशियली तो ट्रेडिशनल ब्रीडिंग मेथड से ही ऐसी वेराइटीज़ प्रोड्यूस करते थे जिसमें कि बायोमास कंटेंट ज़्यादा हो और सुक्रोज का कंटेंट कम है। ठीक है, अभी जेनेटिकली मॉडिफाइड तरीकों से प्रोड्यूस किया जाता है शुगर केन जिसमें फाइबर का कंटेंट या बायोमास का कंटेंट ज़्यादा है और उसको कहा जाता है एनर्जी केन या fuel cane, right. In fact ऐसा कहा जाता है कि जो ये बायोमास ज़्यादा वाली शुगर केन है ना, इसको प्रोड्यूस करना, मतलब इसकी जो प्रोडक्टिविटी है, इसकी जो यील्ड है बढ़ाना काफ़ी आसान है compare to that of sucrose वाली शुगर केन। ठीक है, और अगर हम सुक्रोज वाली शुगर केन से करेंगे, उनकी प्रोडक्शन को ही टारगेट करेंगे, तो हमारी जो एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी है वो भी क्वेश्चन में आ जाती है, because to grow ample amount of sucrose rich uh, sugarcane is quite difficult, because ये जो energy cane है ना, it is even more promising on drier and low fertility soils. ठीक है, so energy cane is sugar cane that has been genetically modified to become more productive in the manufacture of biofuel, biochemicals and renewable energy generation. ठीक है, and this has been used by Brazil for ethanol blending. Now Brazil has been a pioneer in ethanol, in using ethanol blended uh, fuel. ठीक है, it is low on sucrose, high on biomass, more promising on drier and low fertility soils. ठीक है, उसके बाद ये एडवांस्ड बायोफ्यूल है because it helps in the twenty sixty one percent reduction of the total life cycle G H G emissions. ठीक है, अब देखो ब्राज़ील में ना पहले 2019 में there was a mandatory blending कि ई ट्वेंटी सेवन होना चाहिए, तो Brazil has actually saved point point five million barrels per day of gasoline and thirteen billion dollars in imports. ठीक है, तो अगर हम भी इन्हीं लाइंस पे जाते हैं तो हम भी काफ़ी ज़्यादा सेव कर सकते हैं, ना केवल अपना oil import bill but also we can reduce the emissions. ठीक है, seventy eight percent of the Brazil automobiles are running on twenty seven percent of ethanol blend, right. उसके बाद जो बगासेस रह जाते हैं, जो रेजिडुअल वेस्ट रह जाता है, वो भी काफ़ी जगहों पे काम आ सकता है, काफ़ी कमर्शियल यूजेस हैं उसके भी एनर्जी केन का, that can be used for power generation and other commercial uses, right. So waste नहीं हो रहा है वहाँ पे कुछ। उसके बाद next is regarding your Satat initiative. अब ये जो है ना, this is sustainable alternative towards affordable transportation initiative. अब ये इनिशिएटिव क्या था कि हम हम प्रोडक्शन और अवेलेबिलिटी ऑफ कंप्रेस्ड बायोगैस को फ्यूल करेंगे। बेसिकली कंप्रेस्ड बायोगैस की जो अवेलेबिलिटी है और जो प्रोडक्शन है उन दोनों को इंक्रीज करेंगे, ताकि basically it can be an alternative and an affordable clean fuel.
ठीक है, for the transportation sector and it was launched by government in 2018। ठीक है, अभी रिसेंटली क्या हुआ है, पेट्रोनेट एलएनजी ने एक एमओयू साइन किया है for M, uh, with Ministry of, uh, Petroleum and Natural Gas for undertaking compressed biogas projects. ठीक है, पेट्रोनेट एलएनजी ने साइन किया है मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम के साथ एक एमओयू। ठीक है, तो इसमें आपको एक तो ये पता होना चाहिए, एक पता होना चाहिए कि जो ये सतत इनिशिएटिव है ये है क्या। ठीक है, इट इनविसाजेस, ये जो स्कीम है इनविसाज करती है कि 5000 कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट्स लगेंगे by 23-24 with a production target of 15 MMT, and that will help in creation of new employment uh, opportunities obviously. At the same time जो farmers हैं, है ना, उनकी incomes भी enhance होंगी, that will actually help the rural economy, है ना। तो इन सब चीज़ों में help करेगा सतत इनिशिएटिव। अगर हम बात करें पेट्रोनेट एल एन जी की, ये एक जॉइंट वेंचर है by the government of India to import LNG, ठीक है, and set up LNG terminals in the country involving India's uh, leading oil and natural gas players like GAIL, ONGC, IOCL, BPCL. ठीक है, तो एक तरह से ये LNG terminals, that is liquefied natural gas के टर्मिनल सेटअप करने के लिए Petronet LNG was formed as a joint venture. और इन्होंने अभी बात करी है कि ये CBG में भी आएंगे। ठीक है, they will also undertake the compressed biogas projects which were actually uh, under the Satat initiative. ठीक है, जिसमें कि कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट्स लगाए जाएंगे इंडिया में एटलीस्ट 5000 by 23-24, right, okay. Then green bonds, अब आप सबने सुना होगा ग्रीन बॉन्ड्स के बारे में। Green bonds is just like another bond, ठीक है, फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट है, डेट इंस्ट्रूमेंट है, बट इसमें फ़र्क इतना है कि it is used to finance और सपोर्ट स्पेसिफिक क्लाइमेट रिलेटेड और एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट्स। ठीक है, जो क्लाइमेट रिलेटेड या एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट्स हैं, लेट्स से रिन्यूएबल एनर्जी में इन्वेस्ट कर रहे, इन्वेस्ट करना है तो ठीक है, मतलब कोई और भी अगर एनवायरमेंटली सस्टेनेबल प्रोजेक्ट है उसमें इन्वेस्ट करना है तो वी हैव ग्रीन बॉन्ड्स। ठीक है, अब the idea is also come with tax incentives, ताकि जो इनिशियली इन्वेस्टर्स इनमें इन्वेस्ट करें, है ना, एंड इनकी जो अट्रैक्टिवनेस है वो बढ़े। नॉनदलेस सबसे पहले ग्रीन बॉन्ड्स किसने इशू किए थे? वर्ल्ड बैंक ने 2008 में, राइट। और अ, अभी तक उन्होंने एक सौ वन सिक्सटी फोर बॉन्ड्स इशू किए हैं of the value of 14.4 billion dollars, which is a lot. And 2013 में corporates also have started participating, which has actually led to its overall growth.
अगर हम 2020 में देखें तो 270 बिलियन वर्थ के green bonds were issued already. ठीक है, अच्छा, इंडिया में सेबी रेगुलेट करता है इनको and that has actually put in place the disclosure norms. And as per a recent study by RBI, ये न्यूज़ में क्यों है, cost of issuing green bonds has generally remained high compare to the other bonds in India due to asymmetric information. ठीक है, इस वजह से आरबीआई ने एक रिपोर्ट निकाली थी ऑन ग्रीन बॉन्ड्स, उसमें ये चीज़ लिखी गई थी। अब देखो ग्रीन बॉन्ड्स की अगर हम बात करें तो uh, इनमें जो आपका रिटर्न है वो भी कम है compare to the other bonds. ठीक है, so they are not that attractive, लेकिन अभी बात की जा रही है इनको मोर अट्रैक्टिव बनाने की। उसके बाद जो इशू करते हैं ग्रीन बॉन्ड्स को, ऑब्वियसली उनकी स्टैंडिंग, उनकी रेपुटेशन बढ़ जाती है because they are going to use this money to invest in you know in environmentally sustainable projects. फिर uh, जो खरीदता है ग्रीन बॉन्ड उसको एक तरह से global investors who invest only in green ventures उनका एक्सेस मिल जाता है। इंडिया में Yes Bank was the first bank to issue green bonds worth thousand crore in 2015 and other banks and corporates have also jumped the bank bandwagon since then. ठीक है, as per the RBI report, the outstanding amount of green bonds issued in India was 16.3 billion dollars, which constituted only 0.7% of all the bonds which were issued in the Indian financial market. ठीक है, अब आ, बहुत आ, अगर हम देखें value of bonds issued in India बहुत ही स्मॉल प्रोपोर्शन है ऑफ टोटल बॉन्ड इशुएंस, लेकिन फिर भी India is next to China and is way ahead of developed countries like UK and USA in issuing the green bonds. ठीक है, चाहे हमारे देश में बहुत ही कम परसेंटेज है of green bonds as compare to the other bonds, लेकिन we are very much ahead of developed countries like USA and UK and just behind China. ठीक है, तो ग्लोबल लेवल पे हम काफ़ी ज़्यादा एब्सोल्यूट uh, नंबर में इशू कर रहे हैं, लेकिन अपने देश में अगर हम देखें तो परसेंटेज काफ़ी छोटा है। Then there is also new concept known as green deposits. Green deposit is like an FD, ठीक है, लेकिन ये it is fixed term deposit for investors which are looking to invest their surplus cash reserves in environmental friendly project. ठीक है, सो ऑब्वियसली ये जो न्यू ऑफरिंग है ये एक तरह से हमारी अवेयरनेस को दोहराती है कि we are now more aware of our environmental concerns, है ना। एंड बेसिकली HSBC और HDFC bank ने लॉन्च किए हैं green deposits in India and these are for both the corporates as well as individuals. ठीक है, and they will finance eligible businesses and projects that promote the transition to low carbon, climate resilient and sustainable economy या environmentally sustainable projects. ठीक है, so green deposits are like FDs. आप ग्रीन डिपॉजिट पे मनी डिपॉजिट करते हो and that money is used by H HDFC और HSBC या दूसरे बैंक जिनमें ग्रीन डिपॉजिट्स हैं, अभी यहाँ पे मेजरली HDFC में ही है, तो वो इन्वेस्ट करते हैं इनको इन प्रोजेक्ट्स में। ठीक है।
Okay, the next is renewable energy certificates. Now these are also market based instruments. ये uh, जिसके पास रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट है, ठीक है, दैट इज बेयरर है ना, वो उसका बेयरर है, वो बेसिकली उसको कह रहे हैं that he owns, the bearer owns one megawatt hour of electricity generated from a renewable energy resource. ठीक है, अब बेसिकली uh, अब R E C can also be sold on the open market as an energy commodity. ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मार्केट बेस्ड इंस्ट्रूमेंट ऐसे है क्योंकि वंस द पावर प्रोवाइडर, ठीक है, that has provided the energy into the grid, then it can be sold on the open market as an energy commodity. ठीक है, अब they can be sold for example to other entities also that are polluting as a carbon credit, है ना, तो कार्बन क्रेडिट के तौर तौर पे भी आर ई सीज को हम सेल कर सकते हैं। And they are traded on two power exchanges, Indian Energy Exchange and Power Exchange of India. ठीक है, R E Cs are traded on two power exchanges और जो प्राइस है that is determined by market demand and contained between the floor price जो मिनिमम होता है और फोरबेरेंस जो मैक्सिमम होता है as specified by the Central Electricity Regulatory Commission. ठीक है, so this is about your renewable energy certificates, एक बेसिक आपको पता होना चाहिए। ओके, देन uh, जो रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन होती है, जैसे कि uh, जो बल्क परचेजेस हैं, जैसे डिस्कॉम्स हैं, तो उनको एक certain amount of renewable energy purchase करनी है, तो they can also buy certain proportion of R E Cs as in order to fulfil their renewable purchase obligation. ठीक है, so they can buy them from the renewable energy producers. ठीक है, the idea behind R E C is कि आप एक तरह से रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी को प्रमोट कर रहे हो। It is an alternative voluntary route to the, it gives an alternative voluntary route to the generator to sell its electricity from renewable sources just like conventional electricity and offer green attributes separately to the obligated entities to fulfill their R P Os. ठीक है, सो एक तरह से देखो अब दोनों चीज़ें हैं, एक तो ये आप इसमें रिन्यूएबल एनर्जी को सेल कर सकते हो, जैसे आप कन्वेंशनल इलेक्ट्रिसिटी को सेल करते हो, और दूसरी चीज़ है कि ये आर पी ओज की ऑब्लिगेशंस को भी फुलफिल कर रहा है, so it also actually helps to fulfil their R P Os also. ठीक है, जो डिस्कॉम्स है, क्योंकि उनको सर्टन रिन्यूएबल एनर्जी परचेज करनी ही करनी है। ठीक है, उसके बाद आजकल ना विंड सोलर हाइब्रिड पार्क्स की भी बात हो रही है। So the Union Ministry of New and Renewable Energy is planning on setting up new solar hybrid parks in the country. ठीक है, अब जो सोलर प्रोजेक्ट होते हैं वो कंटिगुअस लैंड्स पे लगते हैं ना, लैंड के ऊपर आपने सोलर फोटोवोल्टिक सेल्स लगा दिए। जो विंड होती है, विंड प्लांट्स होते हैं, दे रिक्वायर स्कैटर्ड लैंड्स, है ना।
तो इससे क्या होता है कि ट्रांसमिशन कॉस्ट बढ़ जाती है, लैंड अक्वायर करने के इश्यूज़ हैं, है ना, लैंड अक्वायर करने की एक तो कॉस्ट है, उसके बाद कभी-कभी लैंड आपको नहीं मिल पाता है ना, ऑल ऑफ दैट बहुत डिले हो जाता है बिकॉज ऑफ न्यूमरस रीजंस, ठीक है। तो in order to overcome these challenges and to speed up the installation of the wind power projects, we have development of wind parks और development of solar wind solar hybrid parks, ठीक है। So with proper infrastructure and evacuation facilities, grid वगैरह हैज़ बीन प्रपोज्ड, ठीक है। अब इसकी वजह से अब इसमें ना, uh, we have, uh, a number of projects have been delayed because of land, NOCs and transmission related issues. तो यहाँ पे हम कोशिश कर रहे हैं, the government is actually thinking कि ये जो इश्यूज हैं ये ना आए, ठीक है। अब इन इश्यूज़ की वजह से क्या होता है जो बहुत ही ज़्यादा प्रेवलेंट है कि जो इन्वेस्टर्स हैं जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में वो नहीं कर पाते, क्योंकि उनको पता है कि लैंड ही अक्वायर नहीं होगा या एनओसी नहीं मिलेगी या ट्रांसमिशन रिलेटेड चैलेंजेस होंगे, ठीक है। तो इन्वेस्टर्स का confidence is, uh, was decreasing, so government has come up with these hybrid parks ताकि ऐसा ना हो, ये चैलेंजेस ना आए, ठीक है। ओके, सो ये जो विंड एनर्जी, uh, पार्क है, दे विल एक्चुअली, या जो हाइब्रिड, uh, विंड सोलर पार्क्स है, they will provide with all the solutions, ठीक है, land, transmission, infrastructure, approvals to the investors for installing wind and wind solar power projects, ठीक है। जो प्रोबेबल साइट्स हैं they have been identified with the help of National Institute of Wind Energy on the basis of availability of wind resource and availability of the land for such projects और सूटेबिलिटी ऑफ द लैंड, ठीक है। एक बार साइट सूटेबल हो जाती है, जो पार्क डेवलपर है वो वहाँ पे पार्क बना सकता है, and they have been circulated to the concerned state governments for their approval. Then the state government would designate the park developer जो कि प्रोजेक्ट, जो कि पार्क को डेवलप करेगा, एंड, uh, जैसे जो हमारे पास detailed project report preparation, land, transmission, infrastructure, वो सब पार्क डेवलपर करेगा। लेकिन एक तरह से, uh, जो आपकी, uh, विंड एनर्जी पार्क है, जो भी उसमें सूटेबिलिटी ऑफ लैंड है, वो National Institute of Wind Energy provide करेगा। द पॉइंट इज जो चैलेंजेस है ना वो थोड़े से कम करने की बात की जा रही है with the help of these wind solar hybrid parks, ठीक है। उसके बाद 7 स्टेट्स के अक्रॉस साइट्स हैव बीन आइडेंटिफाइड, और ये जो पार्क बनेगा इसकी जो कैपेसिटी होनी चाहिए वो 500 मेगावाट से ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन लो कैपेसिटी के पार्क्स भी बनाए जा सकते हैं depending upon the availability of land and resource, लेकिन 50 मेगावाट से कम के ये नहीं होंगे।
Ministry of New and Renewable Energy will provide a financial assistance of 25 lakhs per park to the developer, park developer for detailed project report preparation and 30 lakhs per megawatts और 30% of the park development cost to the park developer. ठीक है, तो financial assistance would also be provided by the MNRE. तो आप देख रहे हो आपको एक तो सूटेबिलिटी ऑफ लैंड प्रोवाइड करी जा रही है, ठीक है, उसके बाद फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करा जा रहा है, नेसेसरी जो चैलेंजेस हैं उनको कवर ओवरकम करने के लिए असिस्टेंस प्रोवाइड की जा रही है। So that is what is behind this wind solar hybrid parks. ठीक है, कि एक ही जगह पे आप दोनों सोलर और विंड एनर्जी का जो है इंस्टॉल कर दें। Then a hybrid renewable energy park is also coming up close to the Indo-Pak border in Kutch district in Gujarat. This is a 30,000 megawatt project. So it is one of the largest of its kind in the world. ठीक है, अब गवर्नमेंट का जो कमिटमेंट है 175 गीगावाट्स है by 2022। The Gujarat government has identified 1 lakh hectares of waste land. तो ये जो लैंड है ये वेस्ट लैंड है। So this was you know very close to the international border with Pakistan. ठीक है, लेकिन अभी क्या है, एमओडी जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है उन्होंने अप्रूवल दे दिया है कि आप 72,600 हेक्टेयर्स ऑफ द लैंड को यूज़ कर सकते हो टू बिल्ड दी पार्क। सो इसमें दो एरियाज होंगे, एक जो अप्रॉक्सीमेटली 50,000 हेक्टेयर होगा वो हाइब्रिड पार्क जोन होगी जिसमें विंड और सोलर प्लांट्स लगेंगे, और एक एक्सक्लूसिव विंड पार्क जोन होगा ऑफ 23,000 हेक्टेयर्स। ठीक है, और ये जो है entire 23,000 hectares of the exclusive wind zone park is also been allocated to Solar Energy Corporation of India. ठीक है, and Power Grid Corporation of India will be evacuating the power which has been produced in the park. ठीक है, this is being built up near Gujarat in Kutch. Then we also have a concept which we call it as biocoal. ठीक है, बायोकोल क्या है, ये बनाया जाता है through the process which is known as torrefaction. और बायोकोल अगर हम बात करें तो स्टबल बर्निंग जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूसेंस है specially in winter months in Punjab Haryana which causes like tremendous amount of pollution in Delhi, ठीक है, उसको कम करने के लिए it is a Swedish technology. Now it is done through the process of torrefaction. Torrefaction क्या है, एक थर्मल प्रोसेस है which is going to convert biomass into a coal like material. Biomass किसका, स्टबल का जो बायोमास है उसको कोल लाइक मटेरियल में ये कन्वर्ट कर देगा, and it has better fuel like characteristics than the original biomass. ठीक है, अब बायोमास भी बर्न कर सकता है लेकिन उसके जो बनेगा कोल लाइक मटेरियल जिसको हम बायोकोल भी कहते हैं, that has better fuel like characteristics.
इसमें करते क्या है, heating up straw, grass, stubble to 250 degrees to 350 degrees Celsius, जिसमें क्या होता है, biomass is converted into coal like pellets. और ये जो पैलेट्स हैं they can be used along with coal for combustion users in the industrial areas. ठीक है, जहाँ पे कोल यूज़ होता है इंडस्ट्रियल एरियाज में, वहाँ पे उसी के साथ ये बायोकोल भी यूज़ हो सकता है। इसकी कैलोरिफिक वैल्यू ज़्यादा है, एनर्जी सॉरी ड्यूरेबिलिटी भी ज़्यादा है। ठीक है, अगर हम इसको स्केल अप करते हैं तो 65% of the biomass could be converted into energy. UP ने बिगिन भी कर दी है process of the procurement of agricultural waste to wean away the farmers from the practice of stubble burning, at the same time to increase their incomes, to double their farm incomes. ठीक है, तो उन्होंने पहला बायोकोल प्रोडक्शन यूनिट सेटअप किया है in Bahraich district, which has completed the trial run also. ठीक है, so this is all about biocoal. So this is similar to coal produced by the process of torrefaction, and एक तरह से फ्यूल कैरेक्टरिस्टिक्स बेटर है बायोमास से, कैलोरिफिक वैल्यू ज़्यादा है, ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा है, और सबसे बड़ी बात यह है कि स्टबल बर्निंग को रोकने में हेल्प करेगा, एग्रीकल्चरल वेस्ट को जो है यूटिलाइज कर सकते हैं हम इसमें, उसकी वजह से जो फार्मर्स की इनकम है वो भी बढ़ेंगी, right. Then next is hydrogen, green hydrogen. Now we all know that hydrogen will make up 12% of the energy mix by 2050 as per IRENA, that is International Renewable Energy Agency. ठीक है, और जो ये 66% है, it must come from water instead of natural gas. ठीक है, अब देखो ग्रीन हाइड्रोजन कैसे प्रोड्यूस होती है, फॉर दैट मैटर हाइड्रोजन कैसे प्रोड्यूस होती है, इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर। ठीक है, वाटर की इलेक्ट्रोलिसिस से, वाटर के ब्रेकडाउन से। अब वो जो वाटर के ब्रेकडाउन में एनर्जी यूज़ हो रही है वो रिन्यूएबल एनर्जी हो सकती है, वो नेचुरल गैस हो सकती है, वो कोल हो सकता है। डिपेंडिंग अपॉन दैट हम हाइड्रोजन के नाम डिफरेंट कर, कर देते हैं। फॉर एग्जांपल जो ग्रीन हाइड्रोजन है उसमें जो इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर है वो कैसे हो रहा है, रिन्यूएबल एनर्जी से, तो उसका कार्बन फुटप्रिंट कम है, वो थोड़ी फेवरेबल है। ठीक है, लेकिन अभी क्या है, less than 1% of the hydrogen जो प्रोड्यूस हो रही है वो ग्रीन हाइड्रोजन है according to IRENA's world energy transitions outlook. ठीक है, सो जैसे जो हमारे पास ग्रीन हाइड्रोजन है that is made from renewable energy, जो ब्लू हाइड्रोजन है that is made from natural gas. अब ग्रीन हाइड्रोजन में no carbon dioxide is emitted, blue hydrogen में कार्बन डाइऑक्साइड इमिट होती है लेकिन that is captured and stored. Grey hydrogen में क्या होता है, अगेन ये भी नेचुरल गैस से होती है, इसमें carbon dioxide is emitted into the atmosphere. So you getting it?
that grey hydrogen and blue hydrogen both are made from natural gas. दोनों में इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ जो वाटर होगा वो नेचुरल गैस से ही होगा, लेकिन ग्रे में क्या है that is emitted और ब्लू uh, में क्या है that is stored. तो ग्रे का कार्बन फुटप्रिंट ज़्यादा है, uh, जो इसका ब्लू का जो कार्बन फुटप्रिंट है वो कम है, ठीक है। ब्राउन हाइड्रोजन है which is made from coal, तो उसमें भी कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में रिलीज होती है और इसका तो सबसे ज़्यादा कार्बन फुटप्रिंट है, राइट। तो कैसे हाइड्रोजन बन रही है, बनेगी तो प्रोसेस तो वही है, इलेक्ट्रोसिट इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर, वाटर को ब्रेक डाउन करेंगे तो हाइड्रोजन निकलेगी, लेकिन वो ब्रेक डाउन ऑफ वाटर कैसे हो रहा है वो डिटरमाइन करता है कि हाइड्रोजन ग्रीन है, ब्लू है, ग्रे है या ब्राउन है। The point is कि हमें ग्रीन हाइड्रोजन की तरफ ट्रांजिशन करना है क्योंकि वो फेवरेबल है कार्बन फुटप्रिंट के लिए, उसका carbon footprint is very less, ठीक है। अब देखो हमारा देश six million tons of hydrogen consume करता है हर साल for the production of ammonia and methanol in industrial sectors, fertilisers, refineries में, ठीक है। अब इंडिया में क्या है, ग्रीन हाइड्रोजन के लिए फेवरेबल कंडीशंस हैं क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी अबंडेंस में है, हमारे पास सनलाइट है, हमारे पास विंड है, ठीक है। उसके बाद it will also reduce the country's dependence on imports, है ना, क्योंकि हम नेचुरल गैस इंपोर्ट कर रहे हैं, ऑल ऑफ that, उसमें भी हेल्प करेगा। लेकिन ग्रीन हाइड्रोजन की ना अभी मेजर जो कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है, this is triple the cost of grey hydrogen, ठीक है। और 2030 तक ही हम कह सकते हैं हमारे पास इतनी अच्छी एडवांस टेक्नोलॉजी होगी कि जो ग्रीन हाइड्रोजन की cost will be able to compete with that of hydrocarbon fuels. India will also become a net exporter of green hydrogen by 2030 because it will have cheap renewable energy tariffs. ठीक है, green hydrogen can also be used in a wide range of existing application जिसमें अभी ग्रे हाइड्रोजन यूज हो रही है, and it can also be blended up to 10% by city gas distribution networks for wider acceptance. ठीक है, तो यूज तो सबका सेम ही है क्योंकि हाइड्रोजन तो सेम ही प्रोड्यूस हो रही है, लेकिन कैसे प्रोड्यूस हो रही है वो डिटरमाइन करती है कि उसका नाम क्या है। Then there is also another fuel that is hydrogen enriched compressed natural gas which is also known as HCNG. इसमें बेसिकली ना hydrogen is blended in CNG, तो कितना ब्लेंड है हाइड्रोजन का, 18%, ठीक है। And then it can be used as an automotive fuel, ठीक है। अभी क्या है, जो union road and transport and union road transport and highways ministry ने hydrogen enriched compressed natural gas को as an automotive fuel notify किया है, that is why it has been in news. अब ये जो एच सी एन जी है ये क्लीनर है, इकोनॉमिकल है, क्लीनर uh, कैसे है कि कार्बन मोनोक्साइड एमिशंस में 70% more reduction compare to natural gas. देखो नेचुरल गैस में भी जो कार्बन मोनोक्साइड एमिशंस है वो कम होती हैं, है ना, सीएनजी में भी एमिशंस दे आर लेस, लेकिन अगर हम उसको हाइड्रोजन के साथ ब्लेंड कर दें and we get HCNG, तो इसमें 70% और रिडक्शन होगी कार्बन मोनोक्साइड एमिशंस में if we compare it with CNG. ठीक है, it also reduces the engine's unburned hydrocarbon emissions and speeds up the process of combustion. ठीक है, so it is even more economical. Fuel efficiency improve हो जाती है इंजन की, जिसकी वजह से फ्यूल कंजम्पशन कम हो जाती है। ठीक है, so thermal efficiency and fuel economy are improved by HCNG. Now we have to make a transition towards hydrogen economy, तो इसको एक इंटरमीडिएट बट इंपॉर्टेंट स्टेप माना जा रहा है। और सबसे बड़ी uh, चीज़ इसमें ये है कि जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, सीएनजी बसेस का पाइपिंग uh, नेटवर्क है, डिस्पेंसिंग स्टेशन है, उन्हीं को हम यूज़ कर सकते हैं। हमें uh, कोई सेपरेट इंफ्रा नहीं चाहिए, सेपरेट इंजन्स नहीं चाहिए, separate engines for the buses या फॉर द अदर ऑटोमोबाइल्स, वो कुछ नहीं चाहिए। We can simply use the existing infrastructure, so it can be seen as next gen CNG for cleaner air, right. Then another important thing is floating solar power plants. अभी जैसे हमने लास्ट uh, कुछ स्लाइड में देखा कि लैंड uh, की बहुत प्रॉब्लम रहती है, तो अभी बात की जा रही है कि जो ये फोटोवोल्टिक पैनल्स हैं इनको सरफेस ऑफ वाटर बॉडी पे ही डिप्लॉय कर सकते हैं, and that sorry result in the floating solar power plant. अब सदर्न रीजन में ना, साउथ में बहुत सारे मेजर रिजर्वॉयर्स हैं and they actually provide a huge opportunity to go for renewable energy in the floater, uh, floating solar method. अब इनके एडवांटेजेस हैं ओवर लैंड प्रोजेक्ट्स, क्योंकि वहाँ पे आपको कंटिन्यूस स्ट्रेचेस चाहिए of non farming non forest land, जबकि फ्लोटिंग में आपको इतना नहीं चाहिए। And it can be a game changer in India's ambition to achieve 450 gigawatts target of renewable energy. अभी 100 मेगावाट्स का एक power floating solar power plant has been developed by NTPC in Telangana. ठीक है, उसके बाद Simhadri thermal station in Visakhapatnam Andhra Pradesh में भी बात हो रही है। एंड इट विल एक्चुअली जो हमारे पास ये फ्लोटिंग सोलर कपैस सोलर फैसिलिटी है, it will become it will it is actually a part of NTPC's aim to become green by 2032। ठीक है, ये है तो आंध्र प्रदेश में है और तेलंगाना में है, राइट। उसके बाद सोलर ट्री, जैसे हमारे देश में सी एस आई आर है, तो C S I R, C M I, C M E R I, they have developed world's largest solar tree which is installed in West Bengal.
ठीक है। अब ये जो सोलर ट्री है इसकी कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा है, 12,000 to 14,000 units of clean and green power. और ये जो सोलर ट्री है ना, ये इस तरह से डिज़ाइंड है कि हर एक जो सोलर फोटोवोल्टिक पैनल है उसको मैक्सिमम एक्सपोजर मिले और least amount of shadow area हो बीनीथ, ठीक है। उसके बाद ये जो इंक्लिनेशन है that is also flexible which is not available in roof mounted solar facilities. जो छतों पे लगी होती हैं, रूफ पे लगी होती हैं, उनमें ये फैसिलिटी नहीं है, ठीक है, कि दे आर फ्लेक्सिबल। अब सोलर ट्री ना एग्रीकल्चर के साथ अलाइन हो सकती है और, अ, उस एग्रीकल्चर में जो यूज़र्स हैं, अ, फॉसिल फ्यूल्स के, उनको रिप्लेस कर सकती है सोलर ट्री, है ना, क्योंकि नीचे शैडो जोन नहीं बनेगी तो एग्रीकल्चर, अ, जो नीचे हो रहा है वो होता रहे और they are flexible, maximum exposure है, वो सारी बेनिफिट्स भी हैं। And solar tree will obviously जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड, अ, जो एमिशंस है उनको तो सेव करेगी ही, एंड जो सरप्लस है that can be fed into the energy grid and it can also provide a consistent economic return to the agriculture, agriculturist, to the farmers, ठीक है। सो अगर आप इसको ना पिक्चर देखो तो ऐसे होती है, तो नीचे शैडो एरिया नहीं है तो नीचे आपकी खेती बाड़ी हो सकती है, है ना, जो भी आप क्रॉप्स उगा रहे हो, एंड, uh, it can be जो यहाँ से एनर्जी प्रोड्यूस होगी, जो आप फॉसिल फ्यूल से जो फार्मर्स एनर्जी लेते हैं उसको रिप्लेस कर सकती है। सरप्लस है आप ग्रिड में दे दो, आपकी इनकम और बढ़ेगी। So it can be aligned with the agriculture. Then another thing is sustainable risk mitigation initiative. ये एक तरह से जो कंट्रीज़ हैं उनको हेल्प करता है, स्पेशली अफ्रीकन कंट्रीज़ को हेल्प करता है विद, uh, मनी, विद फाइनेंस, ताकि वो, uh, एक तरह से जो सोलर, uh, पावर डेवलपमेंट है उसमें, uh, they can, uh, easily do that, ठीक है। सो, uh, जैसे वर्ल्ड बैंक ने ऑपरेशनलाइज किया है solar risk mitigation initiative with 333 million dollars for 22 African countries, ठीक है। और ये जो आइडिया था it was incubated as common risk mitigation mechanism by the International Solar Alliance. तो ये development and climate financing provide करता है। It it actually provides with, uh, technical assistance to the countries, ठीक है। उसके बाद इन्वेस्टमेंट्स प्रोवाइड करता है, उसके बाद रिस्क मिटिगेशन इंस्ट्रूमेंट्स प्रोवाइड करता है। सो बेसिकली द आइडिया इज कि आपका जो रिस्क मिटिगेशन है वो कम हो जाए, बेसिकली फाइनेंस प्रोवाइड कर रहा है एंड टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है to the African countries so that they can move towards solar energy. Then we have Earth Overshoot Day. देखो ये, अ, लास्ट के कुछ टॉपिक्स हैं। अर्थ ओवरशूट डे वो दिन होता है साल का जब ह्यूमैनिटी की जो डिमांड थी फॉर इकोलॉजिकल रिसोर्सेज उस साल में वो एक्सीड कर जाती है जितना अर्थ आपको प्रोवाइड कर सकता है या अर्थ उस साल में रीजनरेट कर सकता है, ठीक है। अब जैसे, अ, आपको एक्स ह्यूमैनिटी की आप बात करें तो उनको एक्स ह्यूमन एक्स इकोलॉजिकल सर्विसेज चाहिए एक साल में, ठीक है। लेकिन जो अर्थ है वो उस साल में सिर्फ एक्स माइनस वाई ही प्रोवाइड कर सकता है, है ना, कि वो उसको रीजनरेट भी कर दे या जैसे भी एक्स माइनस वाई ही प्रोवाइड कर सकता है। तो अब आपको एक्स चाहिए लेकिन अर्थ एक्स माइनस वाई ही प्रोवाइड कर रहा है, सो मतलब आप एक्स्ट्रा यूज़ कर रहे हैं, है ना। सो ये दिन जब आप उसकी जितना अर्थ आपको प्रोवाइड कर सकता है उस साल में वो थ्रेशहोल्ड रीच कर जाते हो तो उसको अर्थ ओवरशूट डे कहा जाता है। जैसे 2021 में जुलाई 29 को था, 2019 में भी इसी दिन था, 2020 में ये 22 अगस्त पहुंच गया था क्योंकि तब हमने शायद कोविड था और लॉकडाउन था तो हमने इतने रिसोर्सेज यूज़ नहीं किए। ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क इसको कैलकुलेट करता है, which is an NGO and international NGO founded in the year 2003. और एंड्रयू सिम्स जो है of the think tank New Economics Foundation, he gave this concept. So humanity currently uses 74% of what the planet ecosystems can regenerate or provide in a year. मतलब हम 1.7 अर्थ्स पे सर्वाइव कर रहे हैं, ठीक है। So this means humanity is currently using nature 1.75 times faster than our, uh, ecosystems can regenerate. पहली बार 1970s में, uh, ये कॉन्सेप्ट आया था। And you know overshoot, overshoot is possible because we are depleting our natural capital, compromising the planet's future regenerative capacity. And finally Earth Hour. Earth Hour हर साल 2007 से मनाया जाता है। Uh, it is, uh, it is organized by World Wide Fund for Nature annually, ठीक है। हर, uh, साल साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे तक लाइट्स बंद कर, कर दी जाती है जो नॉन एसेंशियल है। लास्ट सैटरडे ऑफ मार्च में ये मनाया जाता है। सबसे पहले 2007 में ऑस्ट्रेलिया सिडनी में मनाया गया था, ठीक है, just to raise awareness about the environment and its various causes. Then we have what is known as energy efficiency report. अब ये ना मिनिस्ट्री ऑफ पावर और न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी ने निकाली थी पहले। अब देखो कॉप 21 पेरिस अग्रीमेंट के तहत जो हमारे, अ, अ, कमिटमेंट्स हैं उसमें हमने energy intensity of the economy कम करनी है 33 टू 35%, है ना। अभी, अ, हमारी अप्रॉक्सीमेटली 20%, 21% तक कम हो गई है। तो ये जो रिपोर्ट है ना that was, uh, prepared by P W C which was engaged by Bureau of Energy Efficiency which is statutory body under Ministry of Power Energy Conservation Act of 2001, ठीक है। तो उन्होंने बोला था कि हमने, uh, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंसी, uh, एफर्ट्स लिए, जैसे परफॉर्म अचीव ट्रेड स्कीम है, हमारे पास उजाला प्रोग्राम है, स्टैंडर्ड्स एंड लेबलिंग प्रोग्राम है। तो हमने एनर्जी एफिशिएंसी की, जिससे कि ऑब्वियसली एक तो एफिशिएंट प्रोसेसेस डेवलप हुए और दूसरा हमने जो एमिशंस हैं कार्बन डाइऑक्साइड उनको भी कम किया। तो मे बी आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये रिपोर्ट कौन निकालता है, Right. So this was regarding your renewable energy. I have tried to cover all the important last minute concepts. अब जो डिटेल्ड कॉन्सेप्ट्स हैं वो आई हैवंट टच्ड, ठीक है। आई होप आपने उनको पढ़ लिया होगा, ये सिर्फ आपको रिविजन में हेल्प करने के लिए था, ठीक है। So in case you want to attempt some more test, I would suggest कि हमारे जो एफ एल टीज़ हैं आप उनको ले सकते हैं, बिकॉज अभी लास्ट में जो चीज़ आपको कॉन्फिडेंस देगी वो सॉल्विंग एफ एल टीज़ ही है। अगेन आई एम सेइंग कि अगर आपके मार्क्स कम आते हैं, don't lose heart, don't lose hope, ठीक है। Just take it in the positive way कि आपका अगर ये पेपर में क्वेश्चन आता तो आपका गलत हो जाता, अब एटलीस्ट वो नहीं होगा, ठीक है। तो हर एक चीज़ को पॉजिटिव में लीजिए और अपनी तैयारी को रखिए continue, because this time is very crucial, very important. ये वो दिन होते हैं जब आप you can not afford to lose focus, ठीक है। That was regarding today's lecture. Thank you so much.